ओम शांति। आप सभी को mahila divas की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं आपके सामने प्रस्तुत करूँगी nari ki mahima में एक कविता और इसके बाद सुनेंगे नारी समाज का स्तंभ है। तो शुरू करते हैं कविता से। भूले से मत कीजिए नारी का अपमान, नारी जीवन दायिनी, नारी है वरदान। माँ बनकर देती जन्म, पत्नी बन संतान, जीवन भर छाया करे नारी वृक्ष समान। नारी भारतवर्ष की रखे अलग पहचान, ले आई यमराज से वापिस पति के प्राण। नारी कोमल निर्मला होती फूल समान, वक्त पड़े तो थाम ले बर्छी तीर कमान। नारी के अंतर बसे सहनशीलता आन, ये है मूरत त्याग की नित्य करे बलिदान। नारी को मत मानिए दुर्बल अबला जान, दुर्गा काली कालिका नारी है तूफान। युगों युगों से ये जगत ठहरा पुरुष प्रधान, कदम कदम पर रोकता नारी का उत्थान। जितना गाओ कम लगे नारी का गुणगान, जी चाहे कण कण करे नारी का सम्मान। अब हम जानेंगे महिला समाज की स्तंभ कैसे है। समाज के निर्माण का कार्य एक तरह से भवन निर्माण की तरह है और तो भवन निर्माण में कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। उनमें से कुछ एक तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनमें से एक तो विशेष बात यह है कि नींव पक्की होनी चाहिए और धरनी अच्छी होनी चाहिए। अगर रेत पर मकान बना दिया गया तो कभी भी तूफान या हल्का सा भूकंप या छोटी मोटी बाढ़ या मूसलाधार बारिश होगी तो भवन गिर जाएगा, रहने वाले भी मरेंगे और सबको नुकसान होगा। पैसा भी और मेहनत भी गई, ज़िंदगी भी चली गई। इसलिए नींव में थोड़ी ठोक पीट कर मरम्मत की जाती है। दूसरा है उसके स्तंभ। अगर स्तंभ गहरे मजबूत ना हुए, अगर उनमें सीमेंट बहुत कम और रेत बहुत ज़्यादा डाल दी, उनकी सिंचाई नहीं की, उनमें मोटा सरिया डाल मजबूत नहीं किया तो बिल्डिंग किस पर टिकेगी? सारे भवन को थामेगा कौन?
तीसरा, अगर बीम मजबूत ना हुई बनाने में, भरने में और मटेरियल में किसी भी प्रकार की कमजोरी हुई या उन्हें पक्का होने से पहले छोड़ दिया, जो सदा खतरा बना रहेगा। चौथा, अगर धरती में पानी नज़दीक हुआ और उसकी रोकथाम के लिए कोई आवश्यक प्रबंधन न किया गया तो सदा सीलन आएगी। विषय में महिला को स्तंभ कहा गया है, गोया आधार माना गया है। मकान को खड़ा रखने का शक्ति स्तंभ कहा गया है। वास्तव में महिला सुख शांति वाले समाज में केवल स्तंभ ही नहीं है बल्कि निर्माता भी है। माता निर्माता होती ही है। वास्तव में निर्माता एक स्तंभ को माना जाए तो महिलाएं उस निर्माण के कार्य में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। वे उसकी नींव पक्की करती हैं, उसकी धरनी को तैयार करती हैं, उसके बीम को मजबूत बनाने में सहयोगी बनती हैं। परंतु खेद की बात यह है कि सुख शांति वाले समाज के निर्माण में माताओं के पूर्व के दो हज़ार वर्षों में इतिहास में महत्व नहीं दिया गया। उसे केवल गृहिणी कह दिया गया, अर्थात वो घर को संभालने वाली, घर में रहने वाली है, वो घर को घर बनाने वाली है, ऐसा नहीं माना गया। पहले भवन निर्माण करने वाले आर्किटेक्ट भी पुरुष होते थे, अब तो महिलाएं भी बहुत से आर्किटेक्ट और इंजीनियर भी हैं। जैसे उस बात को समझा गया, वैसे ही इस बात को समझने की ज़रूरत है कि माता ही घर की निर्माता है, वो घर को स्वर्ग बना सकती हैं। अगर माताओं को इस प्रकार शिक्षा नहीं होगी तो भी वह अपनी भूमिका नहीं समझेंगी। आज घर में कलह क्लेश क्यों है? भाई भाई आपस में क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि उसको ऐसा अवसर ही नहीं दिया जाता। उसमें ऐसे गुण और ऐसी चेतना भी नहीं है कि घर को स्वर्ग बना सके, और वो नहीं बना सकती क्योंकि उसे ऐसी शिक्षा नहीं मिली है। वो भोजन बनाना, कपड़े सिलाई करना, चीज़ों को व्यवस्थित कर देना, झाड़ू पोछा कर देना, कपड़े धो देना, यह तो सीखती हैं, परंतु घर को स्वर्ग बनाना नहीं सीखती। आज तो उनसे यह काम भी छूटता जा रहा है। चलो वो बात तो एक तरफ रखो, घर में खुशी, सुख या स्वर्ग में जीवन तो तभी बनेगा जब उसमें रहने वाले देवी देवता होंगे। स्वर्ग में असुर तो रहते नहीं, देवी देवता ही रहते हैं। इसलिए अगर हम यह चाहते हैं कि घर घर में खुशी हो, सुख शांति हो, तो हमें यह भी समझना चाहिए कि इसका भाव यह है कि आज घर स्वर्ग में नहीं है और वो तभी होगा जब यहाँ रहने वाले देवी देवता होंगे, अर्थात उनमें दैवीय लक्षण होंगे।
उनकी दृष्टि, वृत्ति, रहन सहन, खान पान सात्विक होगा। जीवन कमल पुष्प समान होगा, क्योंकि कमल पुष्प पर ही देवी देवताओं को खड़ा या बैठा हुआ दिखाया जाता है। अतः समाज के पुनर्निर्माण का भाव यह है कि कलयुग के बजाय सतयुग लाना, जीवन को कमल पुष्प समान पवित्र बनाना। ऐसे भवन में नारी का स्थान स्तंभ के समान है। पुरुष भी महिलाओं को ऐसी शिक्षा लेने में सहयोगी बने और घर को स्वर्ग बनाने में उनका साथ दें, तब तो स्वर्ग बनेगा। उसमें वो भी खुश, स्वस्थ, सुखी और पवित्र होंगे। और जब घर ऐसा स्वर्ग बनेगा तभी तो सतयुगी समाज बनेगा अथवा मूल्यनिष्ठ समाज का निर्माण होगा। आज यह समझा जाता है कि समाज में जो वैज्ञानिक क्रांति हुई है वो सर्वश्रेष्ठ है। अब इस बात की आवश्यकता महसूस की जा रही है कि सामाजिक क्रांति ऐसी हो जिसमें गरीबी का अंत हो और लोगों को स्वास्थ्य की सुविधा उपलब्ध हो। रोटी, कपड़ा और मकान, इससे सुखी होगा इंसान। मनुष्य का कर्तव्य है कि जो इन चीज़ों से वंचित है उनका कुछ भला किया जाए। परंतु प्रश्न यह उठता है कि आज रोटी, कपड़ा, मकान क्यों उपलब्ध नहीं है? यह तो हर एक मनुष्य का जन्म सिद्ध अधिकार है। इससे कुछ लोग वंचित क्यों हैं? किसने उनको वंचित किया हुआ है? तो आप देखेंगे कि उन लोगों में सद्व्यवहार की कमी है, उदारता की कमी है या करुणा की कमी है। जिनके बैंक में कई पीढ़ियों के लिए साधन इकट्ठे हैं, वे अपने कर्मचारियों और मजदूरों को उनका हक नहीं देते, उनका ख्याल नहीं करते, उनके लिए प्रबंध नहीं करते। दूसरा, स्वयं कर्मचारियों और मजदूरों का भी इसमें दोष है कि उनमें से बहुत सारे लोग भाग्यवादी बनकर जीवन के दिन काट देते हैं। तो यह सब मिटे कैसे? इसके लिए नैतिक जागृति लाने की ज़रूरत है, आध्यात्मिक ज्ञान प्रवाह की ज़रूरत है। कोई इसमें चेतना लाए कि भाई भाई को क्यों लूट रहा है और वंचित कर रहा है, और दूसरा वर्ग भी भाग्य के सहारे बैठ कर क्यों आगे बढ़ने की परिश्रम नहीं करता। वे मैले कुचैले बने रहने की वृत्ति को क्यों नहीं छोड़ते? गरीबी होने पर भी दर्जन बच्चे पैदा करता है और घर न होने पर उन्हें फुटपाथ पर सुलाता है। उनकी शिक्षा के लिए पैसे न होने पर कचरे के ढेरों में से कागज़, कपड़े, बोतलें, डिब्बे चुनवाता है। तो आज इन सब में जागृति लाने की आवश्यकता है। कितने समाज सेवक हुए, धर्म प्रवर्तक हुए हैं, राजनीतिक नेता भी हुए हैं, हड़ताल और पिकेटिंग भी हुए हैं। यह कैसे समाप्त होगा? अमीरों के पत्थर दिल कैसे पिघलेंगे?
यह महान परिवर्तन तो रूहानियत ही ला सकती है। भौतिकवाद और भोगवाद ने तो नैतिकता को काफ़ी हानि पहुंचाई है। अब यह नैतिकता का कार्य सफलतापूर्वक तभी हो सकता है जब माताएँ रूहानी स्तंभ बने। हर घर में अगर एक महिला इसकी जिम्मेवारी ले तो घर तो घर घर सुखी हो सकता है। आमतौर से यह कहा जाता है कि महिला घर की धुरी है। वो शुरू से बच्चों को जैसी लोरी देती है वैसे ही बच्चों का भविष्य निर्माण होता है। जब माँ बच्चे का लालन पालन करती है तब कोई तो यह सोचती है कि बच्चा बहुत ही सुंदर है, मन में भाव उत्पन्न होता है बड़ा होकर एक्टर बनेगा। कोई माता कहती है कि यह तो कोई साधु की आत्मा है, शांत स्वभाव का है, यह भगवान की अमानत है, यह बड़ा होकर कुल को तारेगा। अन्य कोई कहती है कि यह तो बहुत चंचल है, हाय दुहाई मचाए रखता है, सारा घर सिर पर उठा रखता है, सबको नचाता है, यह बड़ा होकर नारेबाजी लगाएगा या कोई नेता बनेगा, बहुतों के दांत खट्टे करेगा। वो माँ की भावना बच्चे को उस दिशा में मोड़ती और ढालती है। उसके निश्चय के अनुसार ही बच्चे का भविष्य निर्माण होता है। बहुत से घरों में तो बच्चे का नाम तो राम और कृष्ण रख लिया जाता है, लेकिन उनके प्रति उनकी भावना तो ऐसी नहीं होती है और उनकी भावना भी ऐसी नहीं होती। अतः माँ पर बहुत जिम्मेवारी है। वो आधार मूर्त भी है, उद्धार मूर्त भी है। आधार मूर्त है इसलिए उसको आधार स्तंभ कह सकते हैं। स्तंभ ही छत्र छाया का प्रबंध करता है, इसलिए उद्धार मूर्त भी होता है। मनुष्य का जैसे भाव होता है वैसा ही उसका इष्ट देव होता है। अतः यदि माताओं में रूहानियत का भाव भरा हो तो वो घर घर को देवालय बना सकती हैं और एक सुखी और स्वस्थ समाज की स्थापना कर सकती हैं। माताओं को सुखी परिवार का स्तंभ इसलिए कहा जाता है क्योंकि सुख के लिए कर्म अच्छा जरूरी है और कर्म अच्छे होने के लिए कुछ स्वाभाविक गुण होने जरूरी हैं। आप देखेंगे कि माताओं में पुरुषों की तुलना में कुछ विशेषताएँ हैं। वे पांच विशेषताएँ हैं।
लज्जा अथवा संकोच, भय, समर्पण भाव, स्थायित्व, धीरज तथा करुणा। लज्जा, संकोच अथवा लोक लाज भी मनुष्य को बुराई से थोड़ा बहुत बचाती है। डर अगर बदनामी के डर का रूप ले ले तो वो भी बुराई से बचाता है। कोई पुरुष भी अगर ज़्यादा शर्म व लज्जा करता है तो लोग मजाक में कहते हैं, अरे भाई तू तो स्त्री है, पुरुष कैसे बन गया। और यह भी कहावत है, वो नारी नारी नहीं जिसमें शर्म अथवा लज्जा नहीं। जब कोई नारी किसी भद्दे काम से संकोच नहीं करती तो कहा जाता है कि तू क्या नारी है, तेरी जैसी हमने कोई और महिला नहीं देखी। कोई अगर बिल्कुल ही निर्लज्ज और ढीठ होकर खराब शब्दों का प्रयोग करती है या गंदे हाव भाव प्रकट करती है तो लोग कहते हैं कि अरे भाई तौबा, यह तो कुलक्षणी है। तो कहने का भाव यही है कि लज्जा नारी का श्रृंगार है, उसकी शोभा है, उसके चरित्र का सौंदर्य है। उसका संकोच उसे संयम और मर्यादा में रखता है, उससे वह बुरे कर्मों से बच जाती है। इसी प्रकार वो बुरे कर्मों के दुख से भी अधिक भयभीत होती है। किसी को भी जब वो दुख में स्थिति में देखती है और उसके कर्मों पर विचार करती है तो उसके मन में तुलनाकृत यह ज़्यादा तीव्र संकल्प उठता है कि बुरे कर्मों से बचना चाहिए। आपने कई बार देखा होगा कि हाथ जोड़कर प्रभु से प्रार्थना करती है कि हमें सद्बुद्धि दो, हम बुराई से बचें। दुख को देखकर तौबा करती है, उसमें दया का भाव पैदा होता है और दया तो धर्म का मूल है। कहा गया है दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। तुलसी दया न छोड़िए जब लग घट में प्राण। तीसरा, उसमें समर्पण भाव होता है। पुरुष तो संन्यास कर जाते हैं, घर बार छोड़ जाते हैं। ऐसे संन्यासी तो सारे पुरुषों में थोड़ी गिनती में होते हैं, परंतु कन्या को तो शुरू से ही यह मालूम होता है कि आखिर इस घर से जाना है, इसलिए उसके पांव पहले से ही उठे रहते हैं। यह कोई छोटी बात नहीं। यदि किसी का यह स्वाभाविक गुण प्रभु के प्रति समर्पित भाव में परिवर्तित हो जाए तब जल्द ही विश्व भी परिवर्तित हो जाएगा। जब कोई प्रभु का हो जाता है तब प्रभु तो त्रिलोक सहित उसके हो जाते हैं। भवन स्तंभ पर खड़ा रहता है, लोग मकान में नाचते खेलते कूदते खाते पीते सोते हैं, परंतु यह बेचारा स्तंभ ही होता है जो रात दिन अपनी ड्यूटी पर कायम रहता है। तो ऐसा स्तंभ जिसमें दया भी हो, समर्पण भी हो, बुराई से बचकर मर्यादा पूर्वक चलने की भावना भी हो, तो अवश्य ही रूहानी तौर पर बहुत मजबूत स्तंभ होगा जो बड़े बड़े भवन को संभाल लेगा। स्तंभ तो स्थायित्व का सूचक है, वो अंगद की तरह ही हिलता नहीं है, कोई इसे हिला भी नहीं सकता। आंधी, वर्षा, भूकंप, सब कठिन परिस्थितियों में वो अपने कंधे पर बोझ थामे रखता है, माना अथक होता है। यह नहीं कहता कि थोड़े समय के लिए कोई और भी बोझ संभाले, मेरे कंधे थक गए हैं, थोड़ी देर तो मुझे फ्री छोड़ो, कुछ बैठने तो दो, कब तक खड़ा रहूँगा। अगर वो बैठ जाए तो मकान ही बैठ जाए, अगर वो थक जाए तो छत ही गिर जाए। इसीलिए वो अथक सेवाधारी बनकर ना रात देखता है ना दिन, अपना कर्तव्य पालन करता रहता है, तभी मकान टिकाऊ होता है। ऐसे ही महिलाएं भी अथक सेवाधारी होती हैं। सबने देखा है कि कैसे रात दिन एक करके वो घर को संभालती हैं। सबसे पहले उठती हैं, सब खा पी कर इधर उधर हो जाते हैं, परंतु वो सुबह के बाद, रात रात के बाद सुबह की तैयारी में लग लगी रहती हैं। जीवन भर लगी रहने पर भी कभी यह नहीं कहती कि मैं थोड़ी थकी पड़ी हूँ। घर में कोई कैसे मूड वाला होता है, कोई कैसे तेज स्वभाव वाला होता है, कोई चुपचाप, परंतु महिला के कारण घर में स्थायित्व आता है, घर में स्थायित्व बना रहता है, वो टूटता नहीं। माँ की ममता ऐसी चीज़ है कि दुनिया में उससे बढ़कर और कोई चीज़ अधिक तेज और शक्तिशाली सीमेंट जो घर के सदस्यों को जोड़े रखे नहीं बना है। अतः समाज का स्थायित्व नारी पर आधारित है और स्थायित्व एकता का सूचक है। एकता से मनुष्य क्या नहीं कर सकता। इसी प्रकार सुखी और स्वस्थ परिवार की ध्वज धारक अथवा स्तंभ माता ही है, जो मूल्यों की स्थापना कर आदर्श में व्यवहार से परिवार और समाज को स्वर्ग में बनाए रख सकती है। परंतु इसके लिए नारी में इन गुणों के विकास की आवश्यकता है और विकास के लिए शिक्षा और अभ्यास की आवश्यकता है। शिक्षा और अभ्यास कराने के लिए विद्यालयों और शिक्षकों की भी आवश्यकता है। वही कार्य यह ईश्वरीय विश्वविद्यालय कर रहा है। परिणाम में आप देख रहे हैं कि महिलाएं कैसे सुखी परिवार समाज के सृजन कार्य में लगी हुई हैं। ओम शांति।